दोस्तों, प्रेग्नेंट होना या ना होना किसी भी महिला के अपने हाथ में नहीं है, वो महिला सिर्फ कोशिश कर सकती है। और जबकि मैं हमेशा कहता हूं कि अगर कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो इसमें महिला और पुरुष दोनों ही बराबर के भागीदार होते हैं। लेकिन कुछ पुरुष ऐसे हैं जो इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। वाइफ प्रेगनेंसी कंसीव नहीं कर पा रही है तो वो लोग सोचते हैं कि चलो दूसरी शादी कर लेते हैं, और दूसरी को भी बच्चे नहीं हुए तो चलो तीसरी कर लेते हैं। मतलब ये कि शादी ब्याह को बच्चों का खेल समझते हैं। दोस्तों, आप लोगों से मैं एक हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूं, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं कृपया करके ऐसी बात ना करें और ना ही इस तरीके से किसी महिला को टॉर्चर करें, क्योंकि प्रेगनेंसी होना या ना होना किसी महिला के हाथ में बिल्कुल भी नहीं होता है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Alok fitness ideas में। दोस्तों, आज के वीडियो में एक ऐसी महिला की सक्सेस स्टोरी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं जो कि हर किसी को सुननी चाहिए। दोस्तों, इतना ही नहीं, आप जब इस कहानी को सुनेंगे तो आपको मोटिवेशन भी मिलेगा, आपको नॉलेज भी मिलेगी, आपको हेल्प भी मिलेगी और इसके साथ साथ आप इमोशनल भी हो जाएंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप पे, ताकि ये हर किसी तक पहुँचे और लोगों की एक मानसिकता जो है उसको बदलने में हेल्प मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। आज के वीडियो में जिन महिला की मैं बात करने वाला हूं उनका नाम है संगीता झा। इनकी उम्र है 38 साल और इनके हस्बैंड की उम्र है 40 साल। इन्होंने मुझे बताया कि इनकी शादी आज से करीब 14 साल पहले 2007 में हुई थी और उस दौरान इनके घर में दो छोटे देवर और दो छोटी नंद भी थी, तो इसलिए घर की सारी जिम्मेदारी इनके हस्बैंड के ऊपर ही थी। तो इनके हस्बैंड ने इनको बोला कि अभी जो है जब तक मेरे भाइयों और बहनों की शादी नहीं हो जाती तब तक मैं प्रेगनेंसी के लिए प्लान नहीं करूंगा। और इस तरीके से करीब 3 साल तक इन्होंने प्रिकॉशंस यूज़ किया और प्रेगनेंसी को पूरी तरीके से अवॉइड किया। shadi ke 3 saal बीत जाने के बाद जब इनको प्रेगनेंसी नहीं हुई तो इनके सास और ससुर ने इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा दबाव बनाना शुरू किया और उसके बाद जब भी काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई तो इन्होंने अपनी सास को सारी बात बताई। उसके बाद इनके सास ससुर ने इनके हस्बैंड को समझाया, तो उसके बाद इन्होंने जो है प्रेगनेंसी के लिए ट्राई करना शुरू किया, यानी कि शादी के चौथे साल में। अब एक साल तक इन्होंने नेचुरली ट्राई किया, इनको प्रेगनेंसी नहीं हो पाई। तो जब प्रेगनेंसी नहीं हो पाई तो इनको काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को लेकर के स्ट्रेस हो गया कि कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। उसके बाद ये लोग डॉक्टर के पास पहुंचे और डॉक्टर से सारे चेकअप कराए। डॉक्टर ने इनको बोला कि करीब छः महीने तक आपका ट्रीटमेंट चलेगा। उसके बाद इन्होंने लगातार छः महीने तक ट्रीटमेंट लिया और आठवें महीने में जो है इनको कंसीव हो गया था। लेकिन दोस्तों, कंसीव होने के बाद हुआ ये कि 2 महीने में ही इनका मिसकैरेज हो गया और मिसकैरेज होने के बाद करीब 6 महीने तक तो इन्होंने रेस्ट किया और 6 महीने बाद फिर से ट्राई करना शुरू किया, लेकिन दोस्तों इनको कोई रिजल्ट नहीं मिल पाया। उसके बाद 2017 में ये पंजाब में किसी डॉक्टर के पास गए और वहाँ पे जब इन्होंने चेकअप वगैरह कराया तो डॉक्टर ने इनको बोला कि आपकी एक ट्यूब ब्लॉक है और इसके साथ साथ आपकी एग क्वालिटी भी अच्छी नहीं है, जिस कारण से आपको कंसीव नहीं हो रहा है और पहले आपका मिसकैरेज हो गया। इसके बाद डॉक्टर ने इनको लेप्रोस्कोपी करने के लिए सजेस्ट किया, लेकिन साथ ही साथ ये भी कहा कि इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आप लेप्रोस्कोपी करवा लो और आपको कंसीव हो जाए और इसमें आपके पैसे भी लग जाएंगे। इससे अच्छा ये है कि आप सीधा सीधा आईवीएफ कराओ ताकि आपको इसका रिजल्ट मिले। डॉक्टर की बात सुनने के बाद इनके हस्बैंड को संतुष्टि नहीं हुई तो उन्होंने बोला कि हम किसी और डॉक्टर से ट्राई करते हैं। उसके बाद ये दो डॉक्टर के पास और गए और उन दोनों ने भी यही बोला कि आपको आईवीएफ ही कराना पड़ेगा। और आईवीएफ के लिए जो इनको बजट बताया, इस इतना इनके पास बजट नहीं था, तो ये अपने घर वालों के पास गए, घर वालों को जाकर के सारी बात बताई। और जब घर वालों ने इतने बजट के बारे में सुना तो उसके बाद इनकी सास ने इनके हस्बैंड को बोला कि जितने पैसे आईवीएफ में लगेंगे इससे अच्छा तो उतने पैसों में हम तुम्हारी दूसरी शादी करा देंगे और उससे तुम्हारे बच्चे भी हो जाएंगे। लेकिन इनके हस्बैंड ने सीधा सीधा मना कर दिया और बोल दिया कि मैं दूसरी शादी नहीं करूँगा। लेकिन एक साल तक ट्राई करने के बावजूद जब बच्चे नहीं हुए, प्रेगनेंसी नहीं हो पाई, तब इनके हस्बैंड भी दूसरी शादी के बारे में सोचने लगे और इनके सास ससुर ने तो उनके लिए लड़की देखना भी शुरू कर दिया था। ये काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में थी क्योंकि एक तो प्रेगनेंसी नहीं हो रही थी, दूसरा ये कि इनके हस्बैंड दूसरी शादी करने के लिए सोच रहे थे, तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा टेंशन में रहने लग गई थी। और एक दिन हुआ ये कि यूट्यूब पे वीडियोस देख रही थी और इन्होंने हमारी फर्टिलिटी मसाज वाली वीडियो देखी। फर्टिलिटी मसाज वाली वीडियो देखने के बाद इनको थोड़ा कॉन्फिडेंस आया और इन्होंने फर्टिलिटी मसाज करना शुरू किया। इन्होंने मुझे बताया कि इन्होंने चार से पाँच महीने रेगुलर फर्टिलिटी मसाज की। उसके बाद इनको अपने शरीर में काफ़ी ज़्यादा बदलाव देखने को मिला, लेकिन उस दौरान इनको प्रेगनेंसी कंसीव नहीं हो पाई थी। उसके बाद इन्होंने मुझसे कांटेक्ट करने की कोशिश की, लेकिन काफ़ी टाइम तक कोशिश करने के बावजूद भी इनका और हमारा कांटेक्ट नहीं हो पाया। उसके बाद दिसंबर 2020 में इन्होंने किसी और से मेरे पास मेल करवाया और मेल करवाने के बाद फिर हमारा कांटेक्ट हुआ, हमारी बातचीत हुई। और उसके बाद जब इन्होंने मुझे अपनी सारी सिचुएशन बताई, उसके बाद मैंने इनके हस्बैंड से बात की और हस्बैंड को समझाया कि देखिए दूसरी शादी करने से कोई फ़ायदा नहीं है, अगर आपके नसीब में बच्चे नहीं होंगे तो आप दूसरी शादी, तीसरी शादी या चौथी शादी भी कर लेंगे तब भी बच्चे नहीं होंगे। इसलिए अपनी वाइफ के साथ प्यार से रहिए, अच्छे से रहिए और मैं जो जो टिप्स आपको बता रहा हूँ उन सभी टिप्स को फॉलो करिए। भगवान ने चाहा तो आपको भी इसका बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेगा। दोस्तों जो जो टिप्स मैंने इन लोगों को बताई थी मैं आप लोगों के साथ भी यहाँ शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहली बात तो ये कि इनको ट्यूब ब्लॉकेज जैसे कि डॉक्टर ने बताई थी, तो मैंने इनको सबसे पहले यही बोला कि आप एक एचएसजी का टेस्ट कराएं, क्योंकि बिना एचएसजी के क्लियर नहीं हो सकता ट्यूब ब्लॉक है या नहीं है। और एचएसजी का टेस्ट कराने के बाद ही आपको प्रेगनेंसी के लिए ट्राई करना चाहिए, जैसे कि मैं सभी लोगों को कहता हूँ, क्योंकि अगर ट्यूब में कहीं भी ज़रा सी ब्लॉकेज रही और ट्यूब में प्रेगनेंसी रुक गई तो इससे आपको बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। उसके बाद जब एचएसजी टेस्ट कराया गया और जब मैंने उसकी रिपोर्ट देखी तो पहले वाली रिपोर्ट से अगर हम कंपेयर करें तो मात्र 10 या 15 परसेंट के आसपास ही ब्लॉकेज रह गई थी, क्योंकि इन्होंने चार से पाँच महीने फर्टिलिटी मसाज कर ली थी, तो इससे इनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिला। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले इनको यही चीज़ बोले कि आप फर्टिलिटी मसाज को अभी कंटिन्यू करिए क्योंकि अभी ब्लॉकेज है।
जब तक ब्लॉकेज पूरी तरीके से क्लियर नहीं होगी तब तक आप इसको फर्टिलिटी मसाज को बंद मत कीजिए। टिप नंबर दो थी विटामिन डी का सप्लीमेंट, क्योंकि जैसे इनको डॉक्टर ने पहले बताया कि आपकी एग क्वालिटी अच्छी नहीं है और इसलिए मैंने इनकी एग क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए, एएमएच को इंक्रीज़ करने के लिए विटामिन डी का सप्लीमेंट इनकी डाइट में ऐड कर दिया था। विटामिन डी सप्लीमेंट के लिए इनको कैल्सिटास का सैशेट हफ्ते में एक दिन एक गिलास दूध में डाल करके दिया गया था ताकि इनका विटामिन डी बूस्ट किया जा सके। इसी के साथ साथ इनको सुबह सुबह सनलाइट थेरेपी देने के लिए भी कहा गया था, जिसमें कि आधे घंटे इनको धूप में वॉक करने के लिए बताया गया था। नंबर तीन है फिश ऑयल कैप्सूल। दोस्तों जैसे कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि फिश ऑयल कैप्सूल में omega three, omega six fatty acid, vitamin E, vitamin D, E P A, D H A भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि एग क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए, हार्मोन्स को बैलेंस करने के लिए, इसके साथ साथ स्पर्म क्वालिटी को भी इम्प्रूव करने के लिए बहुत ही ज़्यादा असरदार माना जाता है। तो इसके लिए इनको रोज़ाना रात में दो कैप्सूल पानी के साथ लेने के लिए कहा गया था। टिप नंबर चार है ब्रिस्क वॉक, जो कि मैंने दोनों के लिए बताया था और इन दोनों को मैंने रोज़ाना आधे घंटे तक ब्रिस्क वॉक करने के लिए कहा था। ब्रिस्क वॉक करने से दोस्तों आपकी बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन तेज होता है। ख़ास तौर पे अगर हम महिलाओं की और पुरुषों की बात करें तो जो फर्टिलिटी सिस्टम है जो कि बॉडी के निचले हिस्से में होता है, वहाँ पे ब्लड का फ्लो काफ़ी अच्छे से तेज़ हो जाता है। इस कारण से फ्रेश ऑक्सीजन की सप्लाई होती है और जो भी हमारा फर्टिलिटी सिस्टम है वो रिस्टोर हो जाता है और पहले की तरह काम करना शुरू कर देता है। नंबर फाइव है डाइट। दोस्तों जब तक कि आपकी डाइट अच्छी नहीं होगी तब तक आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा। ठीक इनके साथ भी यही था। इनको भी मैंने एक अच्छी डाइट फॉलो करने के लिए कहा गया था, एक ऐसी डाइट जिसमें सभी तरह के विटामिन्स, मिनरल्स, न्यूट्रिएंट्स शामिल हो और ये तभी हो सकता है जब आप घर का बना हुआ अच्छा खाना खाएं और इसके साथ कुछ डाइट में परहेज भी रखें, जैसे कि चीनी और चीनी से बनी हुई चीज़ें, मैदे से बनी हुई चीज़ें, इसके साथ पैकेट वाली आइटम या फिर रिफाइंड ऑयल की आइटम या फिर फास्ट फूड, जंक फूड या चाइनीज़ फूड, जो भी आप बाहर का खाते हैं, इन सभी चीज़ों पे आपको कंट्रोल करना होगा। इसके अलावा टिप नंबर छः जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ख़ास तौर पे इन लोगों के लिए, क्योंकि इनके जो husband है वो जॉब की वजह से घर से दूर रहते थे, जिस कारण से ये लोग ज़्यादा दिनों तक साथ नहीं रह पाते थे। वो आते थे तीन या चार महीने में एक बार आते थे, हफ्ते दस दिन के लिए, और फिर चले जाते थे। तो ऐसे में दोस्तों अगर कोई महिला ट्राई कर रही है कंसीव करने के लिए, तो जब वो husband के साथ ही नहीं रहेगी तो वो कंसीव कैसे करेगी। तो इनको मैंने यही बोला कि देखिए अगर आपको रिजल्ट चाहिए तो इनको अपने साथ रखिए और जितना ज़्यादा आप एक दूसरे के साथ रहेंगे उतने ही जल्दी आपको इसका रिजल्ट मिलेगा और ठीक इनके साथ भी यही हुआ। दोस्तों अभी कुछ दिनों पहले इन्होंने एक प्यारे से बेबी बॉय को जन्म दिया है और इसी बेबी बॉय की वजह से आज ये लोग खुश हैं और इनकी शादी टूटते टूटते बची है। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को आज का वीडियो पसंद आया होगा और इस वीडियो से आप लोगों को काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला होगा। वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप पे, ताकि हर किसी तक वीडियो पहुंचे और जो ऐसी मानसिकता वाले लोग हैं तो उन लोगों को भी ये चीज़ समझ में आ जाए और वो लोग भी ऐसी गलती करने से बचें। तो मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें।